A very good morning to all of you. How are you? I hope you all are rocking at your places. So, dear students, today we are going to do a new Hindi swar. और वो नया स्वर है छोटा ओ छोटा ओ ओ ठीक है अब मैं आपको बताती हूँ छोटा ओ आओ बच्चों तुम्हें सुनाऊं ओ की कहानी आओ बच्चों तुम्हें सुनाऊं ओ की कहानी। मुझको सुनाती थी जो मेरी नानी, मुझको सुनाती थी जो मेरी नानी। ठीक है? अब देखो छोटे ओ से क्या है ये मैम के हाथ में? ओखली, ये है ओखली, ये है ओखली। छोटे ओ से ओखली अंदर से खोखली। खोखली मतलब खाली। देखो ये खाली है ना यहाँ से जगह। छोटे ओ से ओखली, अंदर से खोखली। छोटे ओ से ओखली करे खटपट। खटपट। आवाज़ आ रही है ना? खटपट। छोटे ओ से ओखली करे खटपट। इलायची कूटे। ये देखो, छोटी इलायची है ना? चाय में डालती है ना मम्मा? इलायची कूटे झटपट झट, छोटे ओ से ओखली करे खटपट खट, इलायची कूटे झटपट झट। अब मम्मा चाय बनाते हैं पापा के लिए, इलायची कूट के डालते हैं ना उसमें तो कूटना मतलब उसको अच्छे से पीस देना। तो ये क्या करती है, जब इसके साथ इलायची कूटे तो खटपट खटपट, ठीक है? छोटे ओ से ओढ़नी। छोटे ओ से ओढ़नी कितनी है प्यारी। लुक, ओढ़नी यानी कि दुपट्टा। छोटे ओ से ओढ़नी कितनी है प्यारी, जैसे हो ये फूलों की क्यारी। देखो, ये जो मैम का दुपट्टा है, ओढ़नी है, इस पे फूल बने हुए हैं ना, आपकी मम्मा भी दुपट्टा लेती ना सूट्स के साथ, उस पर कितने सुंदर सुंदर फूल बने होते हैं। तो ये ऐसे लगता है दुपट्टा, ये ओढ़नी ऐसे लगती है जैसे कि फूलों की क्यारी हो, फूलों का बगीचा हो। छोटे ओ से ओढ़नी कितनी है प्यारी, छोटे ओ से ओढ़नी कितनी है प्यारी, जैसे हो ये फूलों की क्यारी। ठीक है, ओढ़नी यानी कि दुपट्टा। ओढ़नी इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि हम इसको ओढ़ते हैं। ओढ़ना यानी कि अपने ऊपर लेना।
अब छोटे ओ से देखो गिरते हैं ओले। ओले क्या होते हैं बेटा? कई बार आपने देखा होगा बारिश होती है ना छोटी छोटी स्नो बॉल्स गिरती है ना वाइट वाइट कलर की, बर्फ़ की गोलियाँ गिरती है ना आसमान से बारिश के साथ तो उसको हिंदी में कहते हैं ओले, ठीक है? छोटे ओ से देखो हैं ये ओले, छोटे ओ से देखो है ये ओले, बारिश के संग गिरते हौले हौले। कई बार बारिश आती है, नॉट हमेशा हमेशा नहीं, कई बार जब बारिश आती है तो बारिश के साथ छोटी छोटी स्नोबॉल्स गिरती हैं, उन्हें हिंदी में कहते हैं ओले, ठीक है? छोटे ओ से देखो है ये ओले। ये देखो मैम ने रेन बनाई है ब्लू कलर की और वाइट वाइट बॉल्स बनाई है, ये है ओले। छोटे ओ से देखो है ये ओले, बारिश संग गिरते हौले हौले। अब ये देखो, छोटे ओ से देखो है ये ओस, छोटे ओ से देखो है ये ओस, ओस पर चलना रोज एक कोस, ओस पर चलना रोज एक कोस। अब ओले क्या होते हैं मैं बताती हूँ आपको। देखो कई बार जब आप सुबह उठते हो ना, मॉर्निंग में उठते हो, आजकल देखना अब वेदर चेंज हो गया ना, कई बार आप मॉर्निंग में उठते हो, जो आपके घर में प्लांट्स लगे हैं उनके पत्तों पर ये देखो ये शाइन कर रही है, वाटर ड्रॉप्स दिख रही हैं आपको, देखो है ना ये वाटर ड्रॉप्स, देखो ये देखो वाटर ड्रॉप्स ये गिरी है ना, ये होती है ओस, इसे कहते हैं ओस। रात को जब हवा ठंडी हो जाती है ना, वो पत्तों पर या धरती पे नीचे गिरती है, तो जब वो पत्तों पर गिरती है तो वो बन जाती है ओस। ये है ओस की बूंदें, ओस की बूंदें, इसे कहते हैं ओस। अब कल सुबह मॉर्निंग में उठ के आप अपने गार्डन में जाके देखना, जो पत्ते हैं ना उनके ऊपर ये वाली ओस की बूंदें गिरी होंगी, ठीक है। तो इसे कहते हैं ओस। छोटे ओ से देखो बच्चों होती है ओस, छोटे ओ से देखो बच्चों होती है ओस, ओस पर चलना रोज एक कोस। अब क्या कहते हैं, अगर आप नंगे पाँव विदाउट स्लीपर्स, जो ग्रास के ऊपर, जो नीचे ग्रास होती है, घास होती है, उसके ऊपर ओस गिरी होती है, उस पर आप अगर चलोगे ना रोज तो आप बीमार नहीं पड़ोगे, मतलब वो हमारे हेल्थ के लिए अच्छा होता है। तो इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, ओस, ठीक है। Now once again let's revise letter O, जो चीज़ें ओ से स्टार्ट होती हैं। ओ से ओढ़नी, ओ से ओढ़नी, छोटे ओ से ओखली, छोटे ओ से ओखली, छोटे ओ से ओस, छोटे ओ से ओस। और छोटे ओ से ओले, छोटे ओ से ओले। तो अब मैं आपको बताऊंगी छोटा ओ कैसे लिखते हैं, ठीक है।